साथियों, सरकार के प्रयासों का आप हमारे स्टार्टअप ecosystem में भली भांति उन बातों को बहुत विस्तार से देख सकते हैं। बीते आठ वर्षों में हमारे देश में स्टार्टअप्स की संख्या कुछ सौ से बढ़कर सत्तर हजार तक पहुंच गई। ये सत्तर हजार स्टार्टअप्स लगभग साठ अलग-अलग इंडस्ट्रीज में बने हैं। इसमें भी पांच हजार से अधिक स्टार्टअप्स बायोटेक से जुड़े हैं। यानी भारत में हर चौदहवां स्टार्टअप Biotechnology सेक्टर में बन रहा है। इनमें भी 1100 से अधिक तो पिछले साल ही जुड़े हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि देश का कितना बड़ा टैलेंट तेजी से बायोटेक सेक्टर की तरफ बढ़ रहा है। साथियों, बीते सालों में हमने Atal innovation mission, make in India और Aatmanirbhar Bharat अभियान के तहत जो भी कदम उठाए हैं, उनका भी लाभ बायोटेक सेक्टर को मिला है। स्टार्टअप इंडिया की शुरुआत के बाद हमारे बायोटेक स्टार्टअप्स में निवेश करने वालों की संख्या में नौ गुना वृद्धि हुई है। बायोटेक इंक्यूबेटर्स की संख्या और टोटल फंडिंग में भी लगभग सात गुना बढ़ोतरी हुई है। 2014 में हमारे देश में जहां सिर्फ छह बायो इंक्यूबेटर्स थे, वहीं आज इनकी संख्या बढ़कर 75 हो गई है। आठ साल पहले हमारे देश में 10 बायोटेक प्रोडक्ट्स थे, आज इनकी संख्या 700 से अधिक हो गई है। भारत जो अपने फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर में अभूतपूर्व इन्वेस्ट कर रहा है, उसका लाभ भी Biotechnology सेक्टर को हो रहा है।